नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Pariksha Vani MCQ practice set series, जिसमें हम पूरी परीक्षा वाणी को एमसीक्यू के रूप में यहाँ पर कवर कर रहे हैं और इन एमसीक्यूज को पूरी डिटेल के साथ कवर करते हुए चलते हैं। अभी तक हमने इस सीरीज की सात क्लासेस में साढ़े तीन सौ एमसीक्यूज को जो आपकी उत्तराखंड की हिस्ट्री से जुड़े हुए हैं उनको कवर कर लिया है और साथ में अतिरिक्त तथ्यों के साथ उनको हमने देखा है। आज हम इस सीरीज की आठवीं क्लास यहां पर कवर करेंगे और इसमें भी 50 इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के क्वेश्चन उत्तराखंड के उनको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ यहां पर देखेंगे। अगर आपने इस सीरीज की हमारी जो प्रीवियस क्लासेस हैं उनको नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अशोक के कालसी अभिलेख में यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद शब्द का प्रयोग किया गया है, जबकि यहाँ के क्षेत्र के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो देखिए, हमें कालसी से एक अभिलेख मिला है जिसे हम कालसी अभिलेख कहते हैं। यह अभिलेख अशोक का है और यह अभिलेख दो सौ सत्तावन ईसा पूर्व का माना जाता है और इस शिलालेख की खोज 1860 में जॉन फॉरेस्ट के द्वारा करी गई थी। यह अभिलेख प्राकृत भाषा में और ब्रह्मलिपि में लिखा गया है। इस अभिलेख में यहाँ के निवासियों के लिए यानी उत्तराखंड के निवासियों के लिए पुलिंद कहा गया है और उत्तराखंड के क्षेत्र के लिए अपरांत क्षेत्र कहा गया है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। एक और चीज, जिस समय का यह अभिलेख है उस समय भारत में जो केंद्रीय शासन था वो तो मौर्यों का था, अशोक शासन कर रहा था, लेकिन उत्तराखंड में उस समय कुड़िंदों का शासन था और उत्तराखंड में कुड़िंदों के शासन में अशोक का शिलालेख मिला है। इससे ये बात साबित होती है, इससे ये बात पता चलती है कि जो कुड़िंद लोग थे ये मौर्यों के अधीन थे। ये क्वेश्चन भी पेपर में आता है, ठीक है, कि किस अभिलेख से पुष्टि होती है कि जो कुड़िंद थे मौर्यों के अधीन थे। कालसी अभिलेख। कालसी अभिलेख को स्थानीय भाषा में या स्थानीय लोग चित्रशिला भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में देश सेवा संगठन से संबंधित महिलाओं को जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के समय रेलवे संपत्ति को अत्यधिक क्षति पहुंचाई थी, कितने वर्षों की सजा हुई थी? देखिए, एक संगठन बनाया गया था देश सेवा संगठन, कुछ जगहों पर देश सेवक संघ भी लिखा गया है, दोनों एक ही बात है। इसकी स्थापना 1942 में अल्मोड़ा में मालती देवी के द्वारा की जाती है। तो संस्थापक कौन है, किसके नेतृत्व में यह संगठन बना है? मालती देवी।
इस संगठन से कई सारी महिलाएं जुड़ी हुई थी, जैसे विद्या देवी, कुंती देवी, सरस्वती, भागीरथी देवी। इनके नाम आपने याद करने हैं, नाम पूछे जाते हैं। इन सब ने मिलकर रेलवे की संपत्ति को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाया था स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान, जिस वजह से अंग्रेजों ने इनसे जुड़ी महिलाओं को पंद्रह-पंद्रह वर्ष की सजा दी थी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अल्मोड़ा में किसने स्थापित किया था? मालती देवी ने। इनका नाम आपने मुख्यतः याद करना है। नेक्स्ट है, गांधी जी की विदेशी शिष्य सरला बहन के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है, सही नहीं है? चलिए देखते हैं। यह हॉलैंड की मूल निवासी थी, पहला ही कथन गलत हो गया। जो सरला बहन थी यह आपके इंग्लैंड की थी, ठीक है, हॉलैंड की नहीं, तो यह वाला आपका गलत है। इनका पूर्व नाम हाइलमन था, यह सही है। इनका जो मूल नाम था वो कैथरीन हाइलमन था। इंग्लैंड से आती हैं, महात्मा गांधी की शिष्य थी और इनका नाम बाद में सरला बहन हो जाता है। इन्होंने 1941 में कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना करी, ये वाला भी आपका सही है। इन्होंने महिलाओं को स्वावलंबन की शिक्षा के साथ स्वतंत्रता आंदोलन के लिए भी तैयार किया, ये वाला पॉइंट भी आपका सही है। तो कौसानी आश्रम बनाया, इंग्लैंड से आई थी, सरला बहन नाम हुआ। महिलाओं को स्वावलंबन यानी आत्मनिर्भर बनाने के लिए भी इन्होंने प्रयास किया और इन्हीं से प्रेरित हुई एक महिला जिनका नाम था तुलसी देवी, और इन्हीं तुलसी देवी ने एक नारा दिया था, रो नहीं आगे बढ़ो। वो किससे प्रेरित थी? इन्हीं से प्रेरित थी, ठीक है। नेक्स्ट है, वह अखबार जिसे सिर्फ इसलिए अंग्रेज सरकार द्वारा बंद कर दिया गया कि उसके संपादक बद्रीदत्त पांडे ने तत्कालिक डिप्टी कमिश्नर की आलोचना करी थी। तो कौन सा अखबार है? बहुत फेमस है, कई बार पेपर में पूछा गया है, आपका अल्मोड़ा अखबार। अल्मोड़ा अखबार 1871 में शुरू होता है। बुद्धि बल्लभ पंत इस अखबार के पहले संपादक थे। इसी क्रम में और व्यक्ति इसके संपादक बनते हैं, जैसे इम्तियाज अली बनते हैं, जीवानंद जोशी बनते हैं, सदानंद सनवाल बनते हैं और फिर बनते हैं विष्णुदत्त जोशी। 1913 तक विष्णुदत्त जोशी अल्मोड़ा अखबार के संपादक रहते हैं। 1913 में एंट्री होती है बद्रीदत्त पांडे की। बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में यह अखबार और ज्यादा खिलाफ हो गया था सरकार के, लगातार उनकी आलोचना करता रहता था। उस समय जो डेप्यूटी कमिश्नर था उसका नाम था लोमश, और इसके काफी कारनामों की, इसकी काफी ज्यादा आलोचना करता है अल्मोड़ा अखबार बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में। 1918 में इस अखबार के ऊपर डिप्टी कमिश्नर हजार रुपए का जुर्माना लगा देता है और इस अखबार को बंद कर देता है। तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। तो अल्मोड़ा अखबार कब से शुरू हुआ? अल्मोड़ा अखबार 1871 से आया। अल्मोड़ा अखबार के पहले संपादक बुद्धि बल्लभ पंत। ये वो क्वेश्चन है जो पूछे जा सकते हैं, टू द पॉइंट्स में है, साथ साथ में लिख भी आप सकते हैं अगर आपके ये नोट्स नहीं बने हैं। बद्रीदत्त पांडे इस अखबार के संपादक कब बने? 1913 में। और अखबार बंद कब हुआ? 1918 में, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित किस पुस्तक में खसों को तंगा कहा गया है? तो खस जाति उत्तराखंड में निवास करने वाली एक प्रमुख जाति थी और इन खसों को तंगा कहा गया है बृहत संहिता में। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, जो खस हैं इनको आर्यों का ही वंशज माना जाता है। जो खस जाति है वो खुद को आर्यों का ही वंशज मानती है। और एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ब्रिटिश काल में किस वर्ष खसों को शूद्र वर्ग में शामिल किया गया था? इनको शूद्र वर्ग में डाला गया अठारह में, इसको भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने खस और शक जातियों को समान माना और कहा शक खस का अपभ्रंश है? तो देखिए उत्तराखंड में खस जातियों का भी आधिपत्य रहा। जो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ सबसे ज्यादा उत्तराखंड में, वो खसों के ही काल में हुआ। और उत्तराखंड में शकों ने भी शासन किया। जो हम सूर्य मंदिर देखते हैं, कहा जाता है उससे यह पुष्टि होती है कि इस क्षेत्र में शकों ने भी अधिकार किया था। लेकिन एक विद्वान ऐसे हैं जो मानते हैं कि जो खस है यही यहां पर आपके शक हैं, यानी खस को ही अगर आप उल्टा लिखेंगे तो शक आपका बन जाएगा। ये मानते हैं राहुल सांकृत्यायन। खस और शक को एक मानते हैं राहुल सांकृत्यायन। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, राहुल सांकृत्यायन कहते हैं कि जो शक उत्तराखंड में आए थे ये इन्हीं खसों के वंशज थे। ठीक है, और राहुल सांकृत्यायन के अनुसार जो उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक वंश था कत्यूरी वंश, इसका संबंध भी इन्हीं शक शासकों से था। ये भी कौन मानते हैं, किसके अनुसार है, कई बार रेफरेंस पूछ लेता है तो राहुल सांकृत्यायन। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने किसे वास्तविक रूप से कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर माना जाता है? देखिए कुमाऊं का पहला कमिश्नर है गार्डनर, लेकिन वास्तविक कमिश्नर पूछेगा तो आप विलियम ट्रेल को यहां पर टिक करेंगे। ये कुमाऊं का दूसरा कमिश्नर था, लेकिन वास्तविक कमिश्नर इसी को माना जाता है। इसी के काल में उत्तराखंड में ब्रिटिश शासन की वास्तविक आधारशिला रखी गई थी। जैसे हम इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना पुर्तगालियों के बारे में कि पहला पुर्तगाली गवर्नर कौन था, हम पढ़ते हैं अल्मीडा, और वास्तविक पुर्तगाली संस्थापक कौन था भारत में, तब हम पढ़ते हैं अल्बुकर्क। उसी प्रकार पहला कुमाऊं कमिश्नर आप कहेंगे गार्डनर, और वास्तविक कुमाऊं कमिश्नर पहला आप कहेंगे विलियम ट्रेल। विलियम ट्रेल की बात करें, विलियम ट्रेल 1816 से लेकर 1835 तक कुमाऊं का कमिश्नर रहता है। इसके काल में बहुत सारी घटनाएं घटी, बहुत सारे कार्य इसके द्वारा किए गए जिनको लेकर सवाल आते हैं। इसी क्वेश्चन के साथ उनको नोट कर लीजिए। 1815 में इसने अल्मोड़ा और श्रीनगर के बीच में डाक सेवा शुरू करी। इसके अलावा 1819 में विलियम ट्रेल ने पटवारी के 9 पद सृजित किए थे। क्वेश्चन आता है पटवारी का पद किसने सृजित किया था? सबसे पहले विलियम ट्रेल ने किया था, 1819 में किया था, 9 पद इसने सृजित किए। इसके अलावा कुमाऊं में जो आबकारी विभाग था उसकी स्थापना भी सबसे पहले विलियम ट्रेल ने करी थी 1822 में।
विलियम ट्रेल के द्वारा 1823 में पूरे कुमाऊं को 26 परगनों में बांटा गया था और इसी को बोला जाता है 80 साला बंदोबस्त। तो 80 साला बंदोबस्त भी किसने करवाया था? विलियम ट्रेल ने करवाया था। विलियम ट्रेल ने 1822 में कुली बेगार प्रथा को खत्म करने के लिए खच्चर सेना का गठन किया था। कई बार हमने इन प्रश्नों को देखा है। इस सीरीज के माध्यम से आपका यही फायदा होता है कि जहां पर भी आपका कोई व्यक्ति से, कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति से, महत्वपूर्ण घटना से कोई भी क्वेश्चन आता है, हम पूरे फैक्टों को साथ-साथ रिवाइज करते हुए चलते हैं, जिससे आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वो और अच्छे से क्लियर हो सके। विलियम ट्रेल के द्वारा दो प्रसिद्ध जेल का निर्माण करवाया गया था। 1816 में इसने अल्मोड़ा जेल बनाई और 1821 में इसने पौड़ी जेल का स्थापना करी थी। इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। विलियम ट्रेल ने 1833 में अल्मोड़ा में एक देसी चिकित्सक की भी नियुक्ति करी थी। नदियों पर सस्पेंशन पुल इसी के द्वारा बनवाए गए। शुरुआत में 1824 में इसने डबल लॉक व्यवस्था को शुरू किया था सरकारी खजाने पर नियंत्रण रखने के लिए। और एक और चीज, जो प्रमुख मंदिर थे बद्रीनाथ, केदारनाथ, उनके मार्गों का निर्माण भी करवाया था विलियम ट्रेल ने, जिस वजह से इसके ऊपर ईसाई होकर हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप भी लगाया गया था। ट्रेल के काल को नो अपील, नो दलील, नो वकील का काल कहा जाता है, इसको भी ध्यान रखेंगे। और ट्रेल के शासनकाल को ट्रेल गर्दी के नाम से भी जाना जाता है कि ट्रेल अपनी मनमानी करता था। ट्रेल गर्दी की जांच के लिए, इसकी जांच के लिए एक अंग्रेज अधिकारी को भी भेजा गया था यहां पर, जिसका नाम था मिस्टर ग्लेन। इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। ट्रेल को न्यायिक कमिश्नर किसने कहा है? तो एटकिंसन ने ट्रेल को न्यायिक कमिश्नर यहां पर कहा था। तो एक क्वेश्चन से इतने सारे क्वेश्चंस को हमने यहां पर रिवाइज किया। नेक्स्ट है, अधिकारियों तथा उनके कार्य या विभाग के संदर्भ में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यानी एक तरफ आपको अधिकारी दिए हैं, दूसरी तरफ उनके विभाग या कार्य दिए गए हैं। चलिए देखते हैं। जो महत्तम होता था आपका कत्यूरी शासनकाल में किस विभाग का कर्मचारी होता था, किस विभाग से जुड़ा होता था? महत्तम आपका ग्राम रक्षक कहा जाता था। कोटपाल की बात करें या आपका गढ़ रक्षक कहलाता था। बला अध्यक्ष नाम से ही बता देंगे, सेना नायक होता था और महादंड नायक प्रांतीय सेनापति होता था। यानी पहले का आंसर आपका तीन है, दूसरे का दो है, तीसरे का एक, चौथे का चार, तीन दो एक चार इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। कुछ और इंपॉर्टेंट पदाधिकारी जो पूछे जा सकते हैं कि कत्यूरी काल में तहसील को क्या कहा जाता था, तो कत्यूरी काल में तहसील के लिए तालुका शब्द का इस्तेमाल होता था। और तहसीलदार को क्या कहा जाता था, यह क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, इसे कुलचारिक कहते थे, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। सेवक के लिए भृत्य शब्द का इस्तेमाल होता था। जो प्रतिहार होता था यह द्वार रक्षक का काम करता था, ठीक है।
नेक्स्ट है, गोपेश्वर के रुद्रशिव मंदिर के त्रिशूल लेख में निम्न किन राजाओं के नाम मिलते हैं? तो देखिए, गोपेश्वर से जो हमें त्रिशूल लेख मिला है, इस पर हमें दो राजाओं के, दो राजाओं के त्रिशूल लेख मिले हैं। उस पर नाम एक से ज्यादा राजाओं के हैं, दो से ज्यादा राजाओं के हैं, लेकिन त्रिशूल लेख किसके हैं? दो के हैं, एक गणपति नाग का और एक अशोक चल का। देखिए, उत्तराखंड में जब नागवंश का शासन हुआ तो उनका जो सबसे प्रमुख राजा था गणपति नाग, इसने गोपेश्वर के रुद्रशिव मंदिर में अपना एक विशाल त्रिशूल लेख वहां पर उत्कीर्ण करवाया। बाद में ग्यारह सौ इक्यानवे में उत्तराखंड पर आक्रमण करता है नेपाल का शासक अशोक चल, और यह भी जो गोपेश्वर में त्रिशूल लेख था गणपति नाग का, उसी त्रिशूल लेख के ऊपर अपना लेख भी अंकित करवाता है। तो दो राजाओं के वो लेख हैं, गणपति नाग और अशोक चल का। ठीक है, जब गणपति नाग ने उसे उत्कीर्ण करवाया तो उसमें अपने अलावा तीन और नाग राजाओं के उसने नाम लिखे। उन राजाओं के नाम पूछ लेता है तो स्कंद नाग, विभु नाग और अंशु नाग, इन तीन राजाओं के नाम हैं और चौथा है गणपति नाग, अगर सिर्फ नागवंश के पूछेगा। और दूसरा लेख किसका है, उसी पर अंकित है, वो है अशोक चल का। तो त्रिशूल लेख में किन राजाओं के नाम हैं, इन दोनों के नाम हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस चंद राजा ने डोटी के नागमल को पराजित किया और शाही वंश को राजा को पुनः डोटी राज्य नियुक्त किया, यानी डोटी राज्य पे उसको शासन वहां पर दिया। हमने लास्ट वीडियो में भी पढ़ा था कि भारती चंद जब डोटी जीत कर आया तो नागमल ने वहां पर विद्रोह कर दिया था और उस विद्रोह को दबाने के लिए कौन जाता है, रतनचंद जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। अंग्रेजों ने टिहरी रियासत को छोड़ उत्तराखंड के अन्य भाग को कुछ समय के लिए निम्नलिखित में से किस प्रेसिडेंसी के अधीन रखा था? तो देखिए, अंग्रेजों ने जब शासन करना शुरू किया उत्तराखंड में, उसे दो भागों में बांट दिया। एक क्षेत्र को कहा गया टिहरी रियासत, उसे अलग कर दिया, सुदर्शन शाह को दे दिया, और बाकी पूरे क्षेत्र को कहा गया कुमाऊं कमिश्नरी। कुमाऊं कमिश्नरी को कुछ समय के लिए बंगाल प्रेसिडेंसी में भी डाला गया था। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ठीक है, हालांकि किस वर्ष डाला, किस वर्ष निकाला, उसका उल्लेख नहीं मिलता है अभी किताबों में, सिर्फ आपने याद कर लेना है किस प्रेसिडेंसी में जोड़ा था, बंगाल प्रेसिडेंसी। ठीक है, नेक्स्ट है, गांधी जी की वह शिष्य जिसने ऋषिकेश में पशुलोक की स्थापना कर महिला जागृति में अपना बहुमूल्य योगदान दिया। महात्मा गांधी की दो शिष्य उत्तराखंड में आई थी, एक का नाम था सरला बहन और एक का नाम था मीरा बहन। ठीक है, सरला बहन ने कौसानी में लक्ष्मी आश्रम बनाया और मीरा बहन ने ऋषिकेश में पशुलोक की स्थापना करी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मीरा बहन। अब क्वेश्चन आता है, जैसे सरला बहन का वास्तविक नाम कैथरीन हाइलामन था, तो इनका वास्तविक नाम क्या है? इनका वास्तविक नाम था मेडलिन स्लेड। तो इसको भी आपने ध्यान रखना है। ठीक है, मुनि की रीति तथा सुमाड़ी से प्रथम और द्वितीय सदी के निम्न में से किस वंश या काल की मुद्राएं मिलती हैं? तो देखिए मुनि की रीति से, सुमाड़ी से हमें किस वंश की मुद्राएं मिलती हैं? ये मिलती हैं कुषाण वंश की या कुषाण काल की। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। इनकी मुद्राएं हमें ऋषिकेश से मिलती हैं, मोरध्वज यानी कोटद्वार के आसपास से मिलती हैं, गोविषाण यानी काशीपुर से मिलती हैं। सबसे जो फेमस इनकी मुद्राएं हैं वो गोविषाण सिक्कों को माना जाता है। क्वेश्चन आता है गौविषाण सिक्के यानी काशीपुर की जो मुद्राएं हैं वो किस वंश की हैं, तो भी आंसर कुषाण हो जाएगा। और इन मुद्राओं को खोज किसने किया था? केपी नौटियाल ने इनकी खोज करी थी 1960 में। इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। कुषाण वंश का जो सबसे शक्तिशाली राजा था उसका नाम क्या है? आप सभी जानते हैं कनिष्क। इस कनिष्क का जो उत्तराधिकारी हुआ उसका नाम था हुविष्क, और इस हुविष्क की हमें 44 मुद्राएं मिली हैं मुनि की रेती से। इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी जो हमें वीरभद्र यानी ऋषिकेश, कोटद्वार और काशीपुर से मिली हैं वो मुद्राएं ज्यादातर वासुदेव द्वितीय की मानी जाती हैं, जो इसी कुषाण वंश का शासक था। कुषाण वंश की जो मुद्राएं होती थी उन पर भगवान शिव और नंदी का चित्र बना होता था। तो क्वेश्चन बन सकता है, पूछा जाएगा। उत्तराखंड में कुषाण किसके बाद आए और इनका दमन करने का श्रेय किसको जाता है, ये दो पॉइंट आपको याद करने हैं। उत्तराखंड में कुषाण जो आए थे वो शक शासकों के बाद आए थे, ठीक है। शकों के बाद इनका क्रम आता है और कुषाणों का दमन करने का जो श्रेय जाता है वो योद्धेय शासकों को जाता है, इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, विद्या देवी, कुंती देवी, सरस्वती, भागीरथी या मालती देवी जैसी उत्तराखंड की महिला स्वतंत्रता सेनानियों का संबंध निम्न में से किस संगठन से है? तो अभी हमने ऊपर संगठन देखा था, इन्हीं सारी महिलाओं के हमने नाम देखे थे और इस संगठन का नाम था देश सेवा संगठन। किसने बनाया था? मालती देवी ने बनाया था और इन्होंने रेल के ऊपर आक्रमण किया था, जिस वजह से इन्हें 15-15 साल की जेल होती है। कूट की सहायता से बताइए कि कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्रीय लेख निम्न में से किन स्थानों से मिले हैं? तो कार्तिकेयपुर राजाओं के, कत्यूरी राजाओं के ताम्रलेख हमें पांडुकेश्वर, कंडारा, चंपावत, बैजनाथ इन सबसे मिले हैं। तो चारों जगहों से हमें इनके लेख मिले हैं, यानी ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। कुल हमें 8 अभिलेख इनके मिले हैं। कार्तिकेयपुर राजाओं के जो अभिलेख हैं उनकी लिपि क्या है? उनकी लिपि कुटिला लिपि है, ठीक है। ज्यादा लेख किसके हैं? ललित सूरदेव के हैं और उसी को इस वंश का सबसे प्रतापी राजा माना जाता है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम किस चंद राजा ने जुमला, बजांग और थल राज्यों को पराजित कर उन्हें कर देने के लिए मजबूर किया था? तो देखिए विभिन्न राज्यों जिसमें जुमला, बजांग, थल राज्य शामिल हैं, इन सबको पराजित करने वाला, इनके साथ संधि करने वाला और इनको कर देने के लिए, टैक्स देने के लिए बाध्य करने वाला शासक रतनचंद था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा।
भारती चंद का रतन चंद पुत्र था। भारती चंद के ने डोटी को जीता था, सिरा को जीता था और जब रतन चंद गद्दी पर आया, रतन चंद ने इन राज्यों पर आक्रमण किया, इन राजाओं से संधि करी और इनको टैक्स देने के लिए बाध्य कर लिया। कुछ जगहों पर दिया है, जैसे अजय सिंह रावत जी की जो बुक है उसमें यह दिया है कि इन क्षेत्रों पर अधिकार भारती चंद ने किया था, लेकिन उसमें मुख्य योगदान रतन चंद का था, जबकि कुछ स्रोतों में दिया है कि रतन चंद ने खुद ही इन पर आक्रमण किया था। दोनों में से कोई भी बात सही हो, इतना कंफर्म है कि इनको जीतने में योगदान किसका था, रतन चंद का था। ठीक है, चंदवंशीय राजा रतन चंद के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो कौन सा वाला स्टेटमेंट गलत है, चलिए देखते हैं। इसके समय में चंद राज्य का सर्वाधिक विस्तार हुआ। लास्ट में भी हमने कवर किया था, ये गलत हो जाएगा। चंद काल का सर्वाधिक विस्तार जो माना जाता है वो कीर्ति चंद के काल में माना जाता है, तो पहला वाला तो आपका गलत है। इसके समय रोहिलों से चंद वंश का मधुर संबंध रहा, ये भी सही है। यह एक धार्मिक राज्य था, इसने मंदिरों के लिए कई ग्राम दान में दिए, ये भी पॉइंट आपका सही है। इसने जागेश्वर तीर्थ की यात्रा करी और वहां पर धर्मशाला को बनवाया, ये भी आपका सही है। तो जागेश्वर में धर्मशाला का निर्माण किसने करवाया है? रतन चंद ने करवाया। केवल ये वाला पॉइंट आपका गलत है। कीर्ति चंद के काल में सबसे ज्यादा विस्तार माना जाता है चंद काल का। निम्नलिखित में से किस महिला के नेतृत्व में देश सेवक संगठन से संबंधित महिलाओं ने रेल संपत्ति को हानि पहुंचाई? फिर से वही क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट एक ही है, बस उसे घुमा घुमा कर पूछ लेता है कि कौन कौन सी महिलाएं जुड़ी हैं, ये महिलाएं किस संगठन से जुड़ी हैं, इनका नेतृत्व किसने किया। ऊपर मैंने आपको डिटेल में बताया इसका नेतृत्व कौन करती हैं, मालती देवी करती हैं। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। वह अखबार जिसका प्रकाशन 1918 में अल्मोड़ा अखबार के बंद होने से बद्रीदत्त पांडे के द्वारा किया गया। ऊपर हमने कहानी देखी थी कि 1918 में अल्मोड़ा अखबार हो गया बंद। अल्मोड़ा अखबार के बंद होने के बाद बद्रीदत्त पांडे ने एक प्रेस की स्थापना करी जिसका नाम था देशभक्ति प्रेस, और इसी देशभक्ति प्रेस से उन्होंने एक समाचार पत्र निकाला जिसका नाम था शक्ति। क्वेश्चन बन सकता है, शक्ति समाचार पत्र किस प्रेस से आता था, कौन सी प्रिंटिंग प्रेस से आता था? देशभक्ति प्रिंटिंग प्रेस या देशभक्ति प्रेस। 1918 में ही यह बनी थी और इसी से निकाला इन्होंने शक्ति। तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अल्मोड़ा से ही यह समाचार पत्र आता था। 1942 से लेकर 1945 के बीच में इसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया जाता है, फिर 1946 से यह दोबारा आना शुरू होता है। निम्नलिखित में से किसने उत्तराखंड राज्य की प्राचीन शासक कुणिंदों को द्विजमुख कहा है? तो देखिए, कुणिंदों के लिए अलग-अलग ग्रंथों में, अलग-अलग पुस्तकों में अलग-अलग शब्द कहे गए हैं। कुणिंदों को उत्तराखंड पे शासन करने वाला पहला राजनैतिक वंश माना जाता है और इनको वराहमिहिर के द्वारा द्विजमुख कहा गया है। ऑप्शन डी सही आंसर होगा।
रामायण में भी इनका उल्लेख आता है। क्वेश्चन आता है रामायण के किस कांड में इनका उल्लेख है, तो रामायण में जो किष्किंधा कांड है उसमें कुणिंदों का उल्लेख मिलता है। महाभारत में भी इनका उल्लेख है। कई बार हमने देखा है कि महाभारत में जो राजा सुबाहु हैं वो इसी वंश के राजा थे, कुणिंद वंश के। महाभारत में कुणिंदों को द्विज कहा गया है और कुणिंद राजा को द्विज श्रेष्ठ कहा गया है। और वराहमिहिर ने कुणिंदों को क्या कहा? द्विज मुख कहा। इसके अलावा जो पाणिनि है, इनकी जो रचना है अष्टाध्यायी, उसमें कुणिंदों को कुलून कहा गया है, इसको भी ध्यान रखेंगे। और विष्णु पुराण में कुणिंदों को कुणिंद पल्य कश्य कहा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद राजा और उनके कार्यों के संदर्भ में सूची को सूची दो से मिलाना है। चलिए मिलाते हैं। पहला दिया है इंद्रचंद। इंद्रचंद ने क्या किया था? इंद्रचंद ने रेशम वस्त्रों का उत्पादन शुरू किया था, यानी सबसे पहले दो आएगा। फिर है बालो कल्याण चंद, इसने क्या किया था? इसने राजधानी चंपावत से अल्मोड़ा लाया था, यानी फिर एक आएगा। भारती चंद, इसने नेपाल की अधीनता से मुक्त करवाया, यानी आपका तीन आएगा। और रतन चंद ने सोर के बम राजाओं को पराजित किया, यह हो जाएगा आपका चार। तो दो एक तीन चार यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस परमार वंश के राज दरबार में अकबर के दरबार की तरह नवरत्न विराजते थे? तो किस राजा के, पवार राजा के दरबार में अकबर के जैसे नवरत्न रहते थे? ये रहते थे फतेहपति शाह के काल में। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन आता है कि पवार वंश के किस राजा के काल को गढ़वाल का स्वर्ण काल कहते हैं? तो इन्हीं फतेहपति शाह के काल को गढ़वाल का स्वर्ण काल कहा जाता है, अगर पवार वंश के राजाओं में पूछें। जैसे चंद वंश में किसके काल को कहते हैं? जगत चंद के काल को कहते हैं कुमाऊं का स्वर्ण काल, ठीक है। फतेहपति शाह को गढ़वाल का अकबर भी कहा जाता है और गढ़वाल का अकबर सिर्फ इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके दरबार में भी अकबर के दरबार की तरह नौ रत्न रहते थे। इनके नौ रत्नों के नाम नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन हो सकता है जब ज्यादा डिटेल में आने लगे तो आपसे पूछ लिया जाए। लिख सकते हैं नोट्स के लिए, शशिधर डंगवाल थे उनमें शामिल। इसके अलावा हरिदत्त नौटियाल, हरिदत्त थपलियाल, सहदेव चंदोला, खेतराम धस्माना, सुरेशानंद बर्थवाल, रुद्रदत्त कमोठी, बासवानंद बहुगुणा और कीर्तिराम कैंथोला, इनके नौ रत्न थे, ठीक है। फतेहपति शाह का एक चित्र घोड़े पर बैठा हुआ मिलता है और फतेहपति शाह को गढ़वाल का शिवाजी भी कहा जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट फतेहपति शाह को लेकर के। सबसे पहले जैसे मैं आपको हर बार कहता हूं कि हम उत्तराखंड की हिस्ट्री के MCQs को देख रहे हैं, जो आपकी परीक्षा वाणी की प्रैक्टिस बुक है हम उसको कवर कर रहे हैं और एक-एक जो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिटेल में देख रहे हैं। सबसे बड़ा पोर्शन इसमें हिस्ट्री का है और उसी को हम कर रहे हैं। आज के वीडियो से आपके हिस्ट्री के 400 क्वेश्चन यहां पर कंप्लीट हो जाएंगे।
अगर आपको हिस्ट्री की डिटेल क्लासेस देखनी है तो चंद वंश के ऊपर, परमार वंश के ऊपर, कार्तिकेयपुर, कुड़िंद, पौरव वंश, उत्तराखंड का जो इतिहास है उसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बने हुए हैं। आप वहां से इनके कॉन्सेप्ट और मजबूत कर सकते हैं। अगर आपने एक बार वो पढ़े हैं तो इन सीरीज के माध्यम से आपका प्रॉपर और एक सबसे बेस्ट रिवीजन यहां पर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1905 में देहरादून से गढ़वाली नामक अखबार का प्रकाशन शुरू हुआ था, इसके संपादक कौन थे? तो 1905 में देहरादून से एक समाचार पत्र आता है गढ़वाली के नाम से, और इसके जो संपादक थे वो पंडित गिरजादत्त नैथानी थे। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। यह वही गढ़वाली समाचार पत्र है जिसके पहले अंक में सत्य शरण रतूड़ी की एक कविता छपती है जिसका नाम था उठो गढ़वालियों। तो उठो गढ़वालियों कविता किस अखबार के पहले संस्करण में छपी? इसी अखबार के गढ़वाली नामक समाचार पत्र 1905 में इसकी शुरुआत होती है। किसके द्वारा इसको निकाला गया था? तो इसके पीछे आपको पहले एक यूनियन पढ़नी पड़ेगी, गढ़वाल यूनियन। गढ़वाल यूनियन 1901 में बनती है। तारादत्त गैरोला इसमें महत्वपूर्ण योगदान करता थे, हालांकि और भी लोग शामिल थे लेकिन महत्वपूर्ण व्यक्ति तारादत्त गैरोला थे। इसी गढ़वाल यूनियन के द्वारा यह पत्र निकाला जाता है, इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। इस गढ़वाली के केवल तीन ही संपादक रहे, 1952 तक ये आता रहा, 1905 से लेकर के केवल तीन थे। पहले थे गिरजादत्त नैथानी, फिर कुछ समय के लिए बने तारादत्त गैरोला, और फिर इसके 1916 में संपादक बनते हैं विशंबर दत्त चंदोला, जो 1916 से लेकर बावन तक इसके संपादक रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, गर्वभंजन की उपाधि धारण करने वाला परमार शासक कौन था? तो किस शासक ने, परमार शासक ने गर्वभंजन की उपाधि धारण करी? वे थे महिपति शाह। और किसको इन्होंने गर्वभंजक की उपाधि दी या किसे गर्वभंजक कहा जाता है? दो उपाधियां हैं, एक है गर्वभंजक और एक है गर्वभंजन। गर्वभंजक कहा जाता है माधो सिंह भंडारी को, इनका नाम भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। कुछ जगहों पर दिया है कि गर्वभंजक महिपति शाह को कहा जाता है, आपने पहला रेफरेंस गर्वभंजन को ही देना है। जैसे हम राजन लिखते हैं तो आपने भंजन को याद करना है, ठीक है। अगर विकल्प में ना हो, जैसे यहां पर भंजक लिख दिया जाता, विकल्प में माधो सिंह भंडारी नहीं है, तो आप इनको टिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कंफ्यूजन होता है गर्वभंजक कौन है, गर्वभंजन कौन है, तो आपने भंजन पहले महिपति शाह को देखना है और गर्वभंजक में माधो सिंह भंडारी को देखना है। नेक्स्ट है, गोपेश्वर के त्रिशूल लेख से 12वीं सदी के किस नेपाली शासक के नाम का पता चलता है? तो गोपेश्वर में त्रिशूल लेख मिला है, दो राजाओं के वो लेख हैं, एक है गणपति नाग और एक है अशोक चल। तो 12वीं सदी की बात कर रहा है, यानी 1191 में अशोक चल ने यहां को जीता था, इस क्षेत्र को जीता था। तो आंसर हो जाएगा अशोक चल, ऑप्शन बी सही आंसर होगा।
क्वेश्चन आता है, अशोक चल कहाँ का निवासी था? तो क्वेश्चन में ही आप देख रहे हैं नेपाल का शासक था, नेपाल को उस समय डोटी कहते थे, तो डोटी का ये निवासी था, ठीक है। डोटी के अंतर्गत एक जगह है जिसका नाम था दुलू, वहां से यह आया था और इसने पूरे गढ़वाल को अपने अधिकार में कर लिया था, ठीक है। जो एक शिलालेख मिला है, बोधगया शिलालेख जिसको कहते हैं, उस बोधगया शिलालेख में इस अशोक चल को खस देश का राजा बताया गया है और उसमें जो खसदेश लिखा गया है वो गढ़वाल प्लस कुमाऊं यानी पूरे उत्तराखंड के लिए लिखा गया है। तो इससे ये माना जाता है कि अशोक चल ने पूरे राज्य पर अधिकार किया था, ठीक है। यह किस कुल का था अगर ये पूछ ले तो यह वैरात कुल का था, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे, वैरात कुल का व्यक्ति था। इसके अलावा इसने इस क्षेत्र में यानी उत्तराखंड में अपना सामंत किसको बनाया था? पुरुषोत्तम सिंह को बनाया था, ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे। देहरादून के राजपुर नहर का निर्माण निम्न में से किसने करवाया था? तो राजपुर नहर का निर्माण करवाया जाता है रानी कर्णावती के द्वारा। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। कर्णावती के बारे में भी हमने कई बार देखा है कि इनको नाक काटी रानी के नाम से जाना जाता है। महीपति शाह की ये पत्नी थी और पृथ्वीपति शाह की ये माता थी, ठीक है। पृथ्वीपति शाह जब छोटे थे तब इनकी संरक्षिका के तौर पर ये शासन करती हैं। जब नवाजत खान के नेतृत्व में मुगल सेना यहां पर आती है, शाहजहां भेजता है, तो उसको पराजित करने का काम भी कौन करती है? रानी कर्णावती करती हैं। रानी कर्णावती ने ही देहरादून में जो करणपुर नामक शहर है उसको बसाया था। रानी कर्णावती की तुलना गोलकुंडा की रानी दुर्गावती से भी होती है। तो गढ़वाल की दुर्गावती या उत्तराखंड में रानी दुर्गावती किसको कहा जाता है? इन्हीं को कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसके नेतृत्व में नमक सत्याग्रह के दौरान अल्मोड़ा के नगर पालिका भवन पर महिलाओं ने तिरंगा फहराया था? यह क्वेश्चन पेपर में आया था और इनका नेतृत्व नहीं पूछा गया, पूछा गया इन महिलाओं में कौन शामिल नहीं थी। तो इतना डिटेल क्वेश्चन भी बन जाता है। नमक सत्याग्रह के दौरान 1930 का समय है जब नमक सत्याग्रह चल रहा था, अल्मोड़ा नगर पालिका भवन पर महिलाओं ने तिरंगा फहराया और इनका नेतृत्व कर रही थी बिशनी देवी शाह। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, इसको आपने ध्यान रखना है। इनके साथी कौन-कौन थे उस समय? इनके साथी में एक थी जिनका नाम था कुंती वर्मा, इनके अलावा जीवंती देवी, रेवती देवी, मंगला देवी, इन चार महिलाओं के नाम आपको पता होने चाहिए, ठीक है। आजादी के लिए स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जेल जाने वाली पहली महिला भी कौन है? बिशनी देवी शाह, ठीक है। इनको जब गिरफ्तार किया गया था दिसंबर 1930 में, इनको अल्मोड़ा जेल में रखा गया था, यह भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे उत्तरांचल में पुरातत्व की खोज का श्रेय दिया जाता है? तो उत्तराखंड में पुरातत्व खोज का जनक कई बार देख चुके हैं, हेनवुड को कहा जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। हेनवुड ने ही उत्तराखंड में सबसे पहले जो हमें देवी धुरा से समाधियां मिली हैं उनकी खोज करी थी, 1856 में करी थी, ठीक है। उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक इसी को माना जाता है।
नेक्स्ट है, स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय योगदान देने के चलते 1932 में उत्तराखंड की किस महिला स्वतंत्रता सेनानी को जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश दिया गया था? तो कौन सी स्वतंत्रता सेनानी है? ये थी आपकी कुंती वर्मा। कुंती वर्मा को अंग्रेजों के द्वारा जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश दिया गया था। तो जो हमारी स्वतंत्रता सेनानियां हैं, महिलाएं हैं, उनके नाम आपको पता होने चाहिए। मालती देवी के लेकर के दो क्वेश्चन हम ऊपर देख चुके हैं, सरला बहन के बारे में जान चुके हैं, कमला और बसंती के बारे में भी हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि ये दोनों सगी बहनें थी और कौसानी में जो लक्ष्मी आश्रम थी उससे जुड़ी हुई थी और सर्वोदय का ये प्रचार प्रसार करती थी। ठीक है, नगर पालिका जो भवन था अल्मोड़ा का, उसमें तिरंगा फहराया जाता है बिशनी देवी शाह के द्वारा। उनके साथी थी कुंती वर्मा। बिशनी देवी शाह को अल्मोड़ा जेल में रख दिया जाता है, बाकी की महिलाओं को फतेहगढ़ जेल में रख दिया जाता है। कुंती वर्मा उनके हाथ नहीं आती, इसलिए इनको पकड़ने के लिए ऐसा आदेश जारी किया जाता है। ठीक है, उत्तराखंड में प्राचीन काल के अधिकारियों तथा उनके कार्य या विभागों के संदर्भ में सूची को मिलाइए। ऊपर हमने कुछ अधिकारियों को देखा था, कुछ अधिकारियों को यहां पर मिलाएंगे। हमने कुलचारिक को मिला लिया था, कुलचारिक यानी तहसीलदार, तो ये आपको पता है। भृत्य को भी हमने देखा था कि भृत्य सेवक को कहा जाता है, तो पहले का तो तीन हो गया। प्रतिहार कहा जाता है द्वार रक्षक को, यानी उसके बाद चार आएगा। गुप्त कहा जाता था रक्षक को, यानी एक आ जाएगा, और फिर आपका दो आ जाएगा। तीन चार एक दो सही आंसर हो जाएगा, तीन चार एक दो, ऑप्शन डी। नमक सत्याग्रह के दौरान निम्न में से उत्तराखंड की महिलाओं ने नगरपालिका भवन पर तिरंगा फहराया, इनमें कौन शामिल थी ये बताना है। हमने देखा रेवती देवी थी, जीवंती मंगला देवी भी थी, कुंती वर्मा भी थी, लेकिन मालती देवी कौन है? ये 1942 में देश सेवा संगठन से जुड़ी हुई हैं, तो ये शामिल नहीं है। बाकी ये तीनों किससे संबंधित हैं? नमक सत्याग्रह से। एबीसी इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी। तो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपको कंफ्यूज वहां पर करने के लिए। इससे आपकी इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी कि आप फिर कभी कंफ्यूजन यहां पर नहीं होंगे। निम्नलिखित में से कब टिहरी रियासत को पंजाब हिल स्टेट एजेंसी के साथ संयुक्त कर दिया गया था? तो टिहरी रियासत को पंजाब हिल स्टेट एजेंसी के साथ जोड़ा गया था 1937 में, और टिहरी रियासत का भारत में विलय किया गया 1949 में। डेट सहित पूछा जाता है 1 अगस्त को। ठीक है, जब टिहरी का विलय भारत में किया गया तो उस समय टिहरी के राजा कौन थे? कई बार हमने देखा है मानवेंद्र शाह थे। जब टिहरी का विलय भारत में किया गया तो टिहरी को क्या बनाया गया? टिहरी को जिला बनाया गया था। ठीक है, मंडल नहीं बनाया गया था, तहसील नहीं बनाई थी, जिला बनाया गया था। यूपी का 50वां जिला इसे बनाया गया था। उत्तर प्रदेश के किस मुख्यमंत्री का बयान था कि हमारी राजनीति उत्तराखंड की बदौलत नहीं चल रही? यह कहा था मुलायम सिंह यादव ने। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। और इन्हीं से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जब मुजफ्फरनगर कांड हुआ तो मुख्यमंत्री कौन थे? तो भी कौन थे? मुलायम सिंह यादव। ठीक है, कौशिक समिति का जो गठन किया गया था पृथक राज्य के लिए, उसका गठन भी किसने किया था? मुलायम सिंह यादव ने किया था।
जो मुजफ्फरनगर कांड है, जिसे रामपुर तिराहा कांड कहा जाता है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को होता है, उसे क्रूर शासक की क्रूर साजिश भी कहा जाता है। ठीक है, वो भी इन्हीं के काल में हुआ था। निम्नलिखित में से किसे उत्तरांचल की सर्वाधिक प्राचीन जाति माना जाता है? तो उत्तराखंड की सबसे प्राचीन जाति किसको माना जाता है? यह माना जाता है कोल जाति को। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। यानी उत्तराखंड का आदि निवासी, उत्तराखंड में निवास करने वाली पहली जाति कौन थी? कोल थी। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। कोल जातियों को साहित्यिक ग्रंथों में क्या कहा गया है? इनको साहित्यिक ग्रंथों में मुंड या शबर कहा गया है। तो मुंड या शबर किसके दूसरे नाम हैं? इन्हीं के नाम हैं कोल के। ठीक है, कोल जाति के बाद उत्तराखंड में किसका आगमन होता है? कोल के बाद उत्तराखंड में आते हैं किरात, इसको भी ध्यान रखेंगे। और इन किरात को उत्तराखंड की प्राचीनतम जाति मानता है जॉर्ज ग्रियर्सन। वैसे माना किसको जाता है? कोल को माना जाता है। जो उत्तराखंड के एनसाइक्लोपीडिया कहे जाते हैं शिव प्रसाद डबराल, वो भी कोल को मानते हैं। आपने भी पहला कोल पर ही टिक करना है, लेकिन अगर स्पेसिफिक नाम लेकर पूछेगा कि ग्रियर्सन के अनुसार कौन है, तब आप किरात को टिक करेंगे। जॉर्ज ग्रियर्सन किरात जाति को उत्तराखंड की प्राचीनतम जाति या यहाँ की आदि निवासी मानता है। ठीक है, इन किरात जाति को स्कंद पुराण में क्या कहा गया है? इनको स्कंद पुराण में भिल कहा गया है। क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, इन किरातों की भाषा क्या थी? इनकी भाषा को मुंडा कहा जाता था। यह भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, महाभारत के वन पर्व में भी किरातों का उल्लेख है। उसमें बताया गया है कि किरात जो थे, इनके जो नेता माने जाते हैं वो भगवान शिव माने जाते हैं। और महाभारत के वन पर्व के अनुसार किरातों ने अपने नेता शिव के झंडे के नीचे अर्जुन के साथ युद्ध भी किया था, इसको भी ध्यान रखेंगे। किरातों के बाद उत्तराखंड में खस जाति यहां पर आती है, इसको भी ध्यान रखना। ठीक है, तो ये क्रम है, सबसे पहले कोल, फिर किरात और फिर खस। नेक्स्ट है, निम्नलिखित किस चंद्रवंशीय राजा को कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है? तो कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक ये कहा जाता है देवी चंद को। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। देखिए, कुमाऊं का स्वर्णकाल कहा जाता है जगत चंद के काल को। जगत चंद का जो टाइम पीरियड था वो 1708 से लेकर 1720 तक था। इसी जगत चंद का बेटा था देवी चंद, जिसका शासनकाल 1720 से लेकर 1726 का था। और इसी देवी चंद को कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। जो एटकिंसन हैं और इतिहासकार रुद्रदत्त पंत हैं, उन्होंने इसे कुमाऊं का तुगलक कहा है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्रता आंदोलन के समय उत्तराखंड के ताड़ी खेत में प्रेम विद्यालय की स्थापना करी थी? तो देखिए, उत्तराखंड में अल्मोड़ा के ताड़ी खेत में प्रेम विद्यालय ये बनाया था देवकी नंदन पांडे और भगीरथी पांडे ने। ऑप्शन सी यहां पर सही आंसर होगा।
और स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान एक राष्ट्रीय विद्यालय भी बनाया जाता है, वो गढ़वाल में बनाया जाता है, सिलांगी में, वो बनाया था सदानंद कुकरेती ने। तो प्रेम विद्यालय पूछेगा तो इनके नाम लेंगे और राष्ट्रीय विद्यालय पूछेगा तो इनका नाम लेंगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड पृथक राज्य आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो चलिए देखते हैं कौन सा वाला गलत है। कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पीसी जोशी ने कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया था, 1970 में इसका गठन होता है, तो पहला वाला पॉइंट आपका सही है। 1972 में उत्तरांचल परिषद के कार्यकर्ताओं ने दिल्ली में वोट क्लब पर धरना दिया था, यह भी आपका सही है। वोट क्लब आपके दिल्ली में है और वहां पर धरना करते हैं उत्तरांचल परिषद के लोग। उत्तरांचल परिषद बेसिकली 1972 में बनती है, नैनीताल में बनती है। 1973 में ये दिल्ली चलो का नारा देते हैं और वहां जाकर वोट क्लब पर धरना देते हैं, ठीक है। इसी परिषद के लोगों ने बद्रीनाथ धाम से लेकर दिल्ली वोट क्लब तक यात्रा भी करी थी, जिसका नेतृत्व प्रताप सिंह नेगी ने किया था, तो ये पॉइंट भी सही है। 1970 में रामनगर में आयोजित सम्मेलन में पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किया गया। देखिए रामनगर में तो गठन हुआ था, लेकिन 70 में नहीं, 1967 में होता है, जिसके अध्यक्ष दया कृष्ण पांडे को बनाया गया था, ठीक है। चमोली के विधायक प्रताप सिंह नेगी ने बद्रीनाथ से वोट क्लब तक की यात्रा करी, ये पॉइंट भी आपका सही है, इसी से मिलता है, हमने अभी इसको देखा था। केवल तीसरा वाला पॉइंट आपका गलत है। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने सिलांगी में राष्ट्रीय विद्यालय खोला? तो राष्ट्रीय विद्यालय पूछा है, प्रेम विद्यालय नहीं पूछा है, तो ये गलत हो जाएंगे, सदानंद कुकरेती आंसर हो जाएगा। कुमाऊं क्षेत्र में सूर्य की मूर्तियों एवं मंदिरों की उपस्थिति निम्न में से किन शासकों की उपस्थिति एवं अधिकार की पुष्टि करता है? तो देखिए शक राजाओं के बारे में माना जाता है कि ये सूर्य के उपासक होते थे। उत्तराखंड में हमें विभिन्न जनपदों में सूर्य मंदिर देखने को मिलते हैं और इसी से यह माना जाता है कि यहाँ पर शकों ने शासन किया था। तो सूर्य मंदिर, सूर्य की मूर्तियों की उपस्थिति किसके बारे में हमें प्रमाण देती है? शक राजाओं के बारे में, ठीक है। हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं कि जो कुणिंद वंश था, उस वंश का सबसे शक्तिशाली राजा, उसका नाम था अमोघभूति। अमोघभूति की जब मृत्यु होती है पहली शताब्दी में, उस समय कुणिंदों का अधिकार मैदानी इलाकों में भी था और जो हमारे पहाड़ी इलाके थे वहां पर भी था। पूरे उत्तराखंड में कुणिंद शासन करते थे। अमोघभूति के मरने के बाद मैदानी इलाके पर शकों का अधिकार हो गया। ये क्वेश्चन भी आता है। पहाड़ी इलाकों पर अभी भी कुणिंद ही शासन कर रहे थे। तो उत्तराखंड में सूर्य मंदिर आदि हमें किसके बारे में बताते हैं? शकों की उपस्थिति के बारे में बताते हैं। कुछ प्रसिद्ध सूर्य मंदिर जिनकी लोकेशन पूछ लेता है, जैसे कटारमल सूर्य मंदिर, बड़ादित्य सूर्य मंदिर या बूटधारी सूर्य मंदिर, तीनों एक ही मंदिर के नाम हैं और ये अल्मोड़ा में है।
सुई का सूर्य मंदिर कहाँ है? सुई का सूर्य मंदिर ये आपके चंपावत में है। कुलसारी का सूर्य मंदिर ये कहाँ है? ये आपके चमोली में है। पलेठी का सूर्य मंदिर कहाँ है? ये आपके देवप्रयाग टिहरी में है। और मंजियाली का सूर्य मंदिर ये आपके उत्तरकाशी में है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? वीरभद्र क्या ऋषिकेश का नाम है? सही है। मोरध्वज कोटद्वार के आसपास के इलाके को कहा जाता था, ये भी सही है। गौविषाण काशीपुर को कहते हैं, ये भी आपका सही है। सभी आपके सुमेलित हैं। उत्तराखंड पृथक राज्य की मांग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कब कम्युनिस्ट विचारधारा वाली संगठन या संघ कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया गया? तो अभी हमने देखा कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा किससे प्रेरित था? कम्युनिस्ट से प्रेरित था। जो कॉमरेड पीसी जोशी थे, महासचिव थे जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के, उन्होंने कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया था पीसी जोशी ने, और ये गठन इन्होंने 3 अक्टूबर 1970 को किया था। डेट सहित पूछा गया है, एक से दो बार ये पेपर में आया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्था या संघ ने उत्तराखंड पृथक राज्य के संदर्भ में उन्नीस सौ चौरासी में 900 किलोमीटर की साइकिल यात्रा निकाली थी? तो पृथक राज्य आंदोलन के दौरान 900 किलोमीटर की यात्रा किसके द्वारा निकाली गई थी साइकिल यात्रा? ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन ने इसको निकाला था। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। तो साइकिल यात्रा से कौन जुड़ा हुआ है? साइकिल यात्रा से जुड़ा है ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन। कब निकाली? उन्नीस सौ चौरासी। कितने किलोमीटर की थी? 900 किलोमीटर। ठीक है, निम्नलिखित में से किस संघ या संगठन ने 1973 में दिल्ली चलो का नारा दिया था? अभी हमने ऊपर एक फैक्ट देखा था कि एक परिषद बनती है जिसे कहा गया उत्तरांचल परिषद। उत्तरांचल परिषद 1972 में बनती है, 1973 में ये दिल्ली चलो का नारा देती है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। और बद्रीनाथ से लेकर दिल्ली तक वोट क्लब तक कौन यात्रा करते हैं? प्रताप सिंह नेगी के नेतृत्व में ये यात्रा होती है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में निम्न में से किन स्थान पर सैनिकों द्वारा गोलीबारी में दो सगे भाई गंगाराम और खीमादेव शहीद हो गए थे? तो गंगाराम और खीमादेव ये शहीद हुए थे सल्ट गोली कांड में। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। सल्ट गोली कांड 5 सितंबर 1942 को होता है। अल्मोड़ा का जो कांग्रेस का मुख्यालय था वो सल्ट में था और यहीं पर यह गोलीबारी होती है। गोली चलाने का आदेश कौन देता है? जो यहाँ का एसडीएम था उस समय, उसका नाम था जॉनसन। इसने ये गोलियां चलवाई थी। इसमें दो सगे भाई गंगाराम खीमादेव शहीद हो जाते हैं और किस दिन बाद चूड़ामणि और बहादुर सिंह भी शहीद हो जाते हैं। ठीक है, आज भी कुमाऊं के सल्ट क्षेत्र में 5 सितंबर को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में शकों के बाद पहली सदी के उत्तरार्ध में राज्य के तराई वाले भागों पर किस वंश ने अधिकार किया? अभी हमने ऊपर देखा था ना, जब हमने कुषाण राजाओं के बारे में बात करी कि कुषाण किसके बाद आए थे और कुषाणों का दमन किसने किया, हमने देखा था कुषाण शक के बाद आए थे। तो वही तो पूछा है कि शक के बाद कौन आया था। सीधा सीधा आंसर हो जाएगा कुषाण। ऑप्शन सी सही आंसर है।
निम्नलिखित में से सर्वाधिक मुद्राएं किस कुणिंद शासक की प्राप्त हुई हैं? तो कुणिंदों का सबसे महान राजा, सबसे प्रतापी राजा वो माना जाता है अमोघभूति को, और इसी की सबसे ज्यादा मुद्राएं मिली हैं। ऑप्शन ए सही आंसर है। नेक्स्ट है, कुणिंद मुद्राओं में निम्नलिखित में से किस लिपि का अंकन हुआ है? तो कुणिंदों की जो हमें मुद्राएं मिली हैं उनमें कौन सी लिपि का इस्तेमाल होता था? कई बार कवर किया है, वह आपकी द्विलिपियां होती थी, उसमें खरोष्ठी और ब्राह्मी दोनों मिलकर हमें मुद्राएं मिली हैं, खरोष्ठी की भी मिली है और ब्रह्म की भी मिली है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कब लाल कृष्ण आडवाणी की अध्यक्षता में अल्मोड़ा के पार्टी सम्मेलन में उत्तर प्रदेश के पर्वतीय क्षेत्र को अलग राज्य की मांग को स्वीकार किया गया? यानी उत्तराखंड गठन करने की मांग को बीजेपी के द्वारा कब स्वीकार किया गया था? उन्नीस सौ सत्तासी में अल्मोड़ा में जब पार्टी सम्मेलन हुआ था। और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? लाल कृष्ण आडवाणी की अध्यक्षता में। और इसी में यह डिसाइड किया गया था कि जो पर्वतीय इलाका है, जो पृथक राज्य है, वो बनेगा और उसका नाम उत्तरांचल रखा जाएगा। ठीक है, कुमाऊं का बेताज बादशाह निम्न में से किसे माना जाता है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। बेताज बादशाह रैमजे को माना जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। किंग ऑफ कुमाऊं किसको कहते हैं? इसी को कहते हैं। लेकिन अगर पूछेगा कि कुमाऊं में किस अंग्रेज के काल को स्वर्ण काल कहते हैं तो आप बैटन के काल को बताएंगे। नेक्स्ट है, मानसरोवर की यात्रा को अवरोध मुक्त बनाने के लिए निम्न में से किसने तिब्बती हूणियों को पराजित किया था? तो तिब्बती जो हूण जाति थी इनको हराने का काम किया था बाज बहादुर चंद ने। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। हूणों को इसने पराजित किया और हूणों पर इसने सिरती नामक कर लगाया। क्वेश्चन आता है, हूणों से सिरती नामक कर किसने वसूल किया? बाज बहादुर चंद ने। ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। आज के वीडियो में भी हमने उत्तराखंड हिस्ट्री के 50 क्वेश्चंस को देखा और अब हमारे नंबर ऑफ क्वेश्चन की संख्या 400 तक पहुंच चुकी है। ऐसे ही हमने एक एक क्वेश्चंस को, इन 400 क्वेश्चंस को डिटेल में देखा है, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ देखा है, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी होती रहे, आपका रिवीजन भी होता रहे और बार-बार रिवीजन से आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होते रहें, जिससे आपको रटने की आवश्यकता ना पड़े। अभी हिस्ट्री की आपकी और क्लासेस आएंगी, सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी यहीं से आते हैं। फिर आपको ऐसे ही ज्योग्राफी के, उत्तराखंड में नदी तंत्र के, झीलों के, ताल के, पर्वत के, दर्रों के सबके एमसीक्यू ऐसे ही इस पूरी सीरीज में देखने को मिलेंगे, जिससे आपका पूरा उत्तराखंड और परीक्षा वाणी जो बेसिक बुक है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन उसी बुक से आते हैं, पूरी किताब आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.